नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप जेंट्स sweater में, ladies cardigan में, जैकेट में, कोटी में, चाहे किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। तो डिज़ाइन का पहला लाइन और सामने से, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे और सभी फंदे उल्टा बना लेंगे। तो सभी फंदे उल्टे बना लिए गए हैं। लास्ट फंदा एज स्टिच है, उसे हम सीधा बना लेंगे। अब डिज़ाइन का दूसरा लाइन और रॉन्ग साइड, तो पहला फंदा इसे पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और सभी फंदे सीधा बनाएंगे। दूसरी लाइन रॉन्ग साइड और सभी फंदे सीधे। दूसरी लाइन में सभी फंदे सीधे बुन लिए गए हैं और ये लास्ट फंदा है एज स्टिच, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। थर्ड रो और फ्रंट साइड, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे और सभी फंदे उल्टा। तीसरी रो में सभी फंदे उल्टे बना लिए गए हैं और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे सीधा बनाया जाएगा। और फोर्थ रो और रॉन्ग साइड, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और सभी फंदे सीधे। और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो चार लाइन हमने कंप्लीट कर लिया। आगे से सभी फंदे उल्टे और पीछे से सभी फंदे सीधे। अब ये डिज़ाइन का मेन लाइन है, तो पांचवी लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, उन दूसरी ओर करेंगे और चार फं-, चौथे फंदे को चार लाइन तक उधारेंगे, एक दो तीन और चार। तो हमने चौथे फंदे को चार लाइन तक उधार दिया। और अब फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक लूप निकालेंगे।
उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, उन दूसरी ओर करेंगे और चौथे फंदे को तीन लाइन तक उधाड़ेंगे, एक, चार लाइन तक उधाड़ेंगे, एक, दो, तीन और चार। फिर ये फंदा जो दिखाई दे रहा है इस फंदे में हम सिलाई डालेंगे और एक लूप निकाल लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे और फिर तीन फंदे उल्टा, एक, दो, तीन। फिर उन दूसरी ओर करेंगे और चौथे फंदे को चार लाइन तक उधाड़ेंगे, एक, दो, तीन और चार। फिर फंदे में सिलाई डालेंगे और एक लूप निकालेंगे। चार लाइन का ये डिज़ाइन है, तीन फंदा उल्टा और चौथे फंदे को चार लाइन तक खोल के और लूप निकाल के सीधे की तरफ से लूप निकाल लेंगे। तीन फंदा हमने उल्टा बुन लिया। अब उन दूसरी ओर करेंगे और चौथे फंदे को तीन, चौथे फंदे को चार लाइन तक उधेड़ देंगे, तीन और चार, और सामने की तरफ से ऐसे नीट वाइज इसमें सिलाई डालेंगे और एक लूप निकालेंगे। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में चार फंदे बचे हैं तो उन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा और लास्ट फंदा एज स्टिच है उसे सीधा बुन लेंगे। सिक्स्थ रो और रॉन्ग साइड, तो पहला फंदा पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे और शेष सभी फंदे सीधे और लास्ट फंदा उल्टा। तो ये डिज़ाइन का छः लाइन कंप्लीट हो गया है। चार लाइन हम यानी पहली सिलाई से चौथी सिलाई तक हम फिर से दोहराए दोहराएंगे, यानी आगे से सभी फंदे उल्टे और पीछे से सभी फंदे सीधे। तो चार लाइन बुन के मैं आपको दिखाती हूँ। तो हमने चार लाइन बना लिए हैं, यानी दस लाइन ये कंप्लीट हो गया है। और अब ये डिज़ाइन का ग्यारहवां लाइन है और सामने से।
तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे नीट वाइज, उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा उन दूसरी ओर करेंगे और नेक्स्ट फंदे को हम चार लाइन तक उधेड़ेंगे। एक, दो, तीन और चार। उसके बाद दिखाई दे रहा है फंदे में ऐसे नीट वाइज सिलाई सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, अगले तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। अब ये देखिए जो हमने बीच में तीन फंदे रखे थे, दो डिज़ाइन के बीच में तीन फंदे, तो ये बीच वाला फंदा है यानी कि दूसरा फंदा। तो उन दूसरी ओर करेंगे और इस फंदे को हम चार लाइन तक उधेड़ेंगे। एक, दो, तीन और चार। और दिखाई दे रहा है फंदे में ऐसे नीट वाइज सिलाई डालेंगे और एक लूप निकालेंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। अब देखिए ये जो तीन फंदे हमने बीच में रखे थे दो डिज़ाइन के बीच में, तो ये दूसरा फंदा है। तो उन दूसरी ओर करेंगे और इस फंदे को हम चार लाइन तक उधेड़ेंगे। एक, दो, तीन, चार। और फिर देखिए जो ये फंदा दिखाई दे रहा है इसमें ऐसे नीट वाइज सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे और फिर उन दूसरे अपनी ओर करेंगे और तीन फंदे उल्टा। तो इन्हीं चारों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। लास्ट में दो फंदे बचेंगे तो एक फंदा उल्टा और लास्ट फंदा सीधा। और रॉन्ग साइड से सभी फंदे, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और शेष सभी फंदे सीधे बना लेंगे और लास्ट फंदा उल्टा। दो डिज़ाइन के बीच में तीन फंदे का गैप है। आपको खोलने में तकलीफ हो रही हो तो ऐसे पकड़ के खींच दीजिए। देखिए ये उन दूसरी ओर कीजिए, ये देखिए उधड़ गया है, तीन और ये चार। अब जो फंदा दिखाई दे रहा है उसमें से सिलाई डालिए और एक सीधा फंदा, फिर उन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा।
उन दूसरी ओर करेंगे, अगले फंदे को सिलाई पर से गिराइए और ऐसे खींच दीजिए। उसके बाद एक, दो, तीन, चार, और देखिए ये जो फंदा दिखाई दे रहा है उसमें ऐसे सिलाई डालिए और एक सीधा फंदा ले लेंगे। फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। उन दूसरी ओर अगला फंदा सिलाई से ऐसे गिराइए, थोड़ा सा ऐसे खींच दीजिए। देखिए ये उधड़ गया, एक, दो, तीन और ये चार। अब ऐसे सिलाई नीट वाइज दिखाई दे रहा है फंदे में, ऐसे नीट वाइज सिलाई डालिए, एक सीधा फंदा बना लीजिए। और अगला डिज़ाइन देखिए, दो डिज़ाइन के बीच में तीन फंदे का गैप है, तो अगला डिज़ाइन इस बीच वाले तीन फंदों में से इस बीच वाले फंदे पे बनेगा। तो डिज़ाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत। सामने से देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से देखिए कितना खूबसूरत। आप चाहें तो इसे पीछे से भी इसको ही फ्रंट बना सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत है। ये टू वे डिज़ाइन है, चाहे इसे इस साइड को फ्रंट रखिए या फिर इस साइड को, दोनों में से आप किसी भी साइड को फ्रंट रख सकती हैं। देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन है। चाहे इस इसे फ्रंट रखिए या फिर इसे। अगर आप इसे फ्रंट रखती हैं तो कोई जान ही नहीं पाएगा कि आखिर ये डिज़ाइन बना किस तरह है। देखिए कितना खूबसूरत है। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, बनाने में आसान और बनने के बाद कितना खूबसूरत। तो आप इसे अपने sweater में बनाइए, इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।